बंद कर दे। मैंने तब भी बंद नहीं करी, गाड़ी ठोकी, सेल्स गर्ल ने भी बोला,
ये शायद ये
कुछ हो भी जाता, बाइकर को चोट लग जाती, किसी और को चोट लग जाती, तो उसको कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता because car उसके नाम पे थी ही नहीं।
रजत ने भी।
इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि कौन है वो लड़की जो सामने बैठी हुई थी। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि वो कौन लड़का है जिसने ये वीडियो शूट किया। वो लड़की रजत की लगती क्या थी और rajat dalal ने क्यों कर दिया अब surrender. जो लड़का जो पीछे बैठा था वो वीडियो बना रहा था, वो कौन था? वो कौन था पता है आपको? क्या से क्या हो गया बेवफा fame की भूख में। चलो पुराना गुरूर तो टूटा, जाना के बेअकली क्या है। तो rajat dalal के बारे में हमने पिछले दो वीडियो में आपको बताया कि कैसे एक वायरल कार वीडियो सामने आया और उसमें एक बहुत इनह्यूमन एक्ट दिखी। एक लड़की ने साथ में बोला कि एक बाइकर को चोट लगी है, उसको उठाया जाए। rajat dalal बोलते हैं ये तो हमारा रोज का काम है, गिरने दो मरने दो।
गिर गया कोई बात नहीं, रोज का यही काम है।
कोई क्या बोले इस बारे में, पर क्यों ना बोले, चाहे वीडियो ओल्ड हो, जैसा rajat dalal ने अपनी क्लैरिफिकेशन में कहा।
अभी क्या आसपास का वो वीडियो बिल्कुल भी नहीं है।
पर रजत को जैसे मैंने बताया, जो कर्म है उसका तो भुगतान करना पड़ेगा। कई लोगों ने बोला भैया ओल्ड वीडियो है, ऐसा क्यों कर रहे हो आप? हाँ, आपके बाप या आपकी माँ, आपकी बहन, आपके भाई पे किसी ने दस साल पहले भी हमला बोला हो, उनके साथ अपराध हुआ हो, तो क्या आप उसको बख्श देंगे? कोई गंदा हादसा हुआ हो उसको बख्श देंगे क्योंकि वो पुराना हादसा है? उस इंसान को सजा नहीं मिलनी चाहिए, और अगर नहीं मिलेगी तो ऐसे ही काम करके लोग अटेंशन लेंगे, ऐसे ही काम करके लोगों को लगेगा ये तो शॉर्टकट है। और, और क्रिएटर्स की धूर्तता देखिए, उनको पता है बंदे को अटेंशन मिल रही है, थोड़ी सी कोलैबोरेशन हासिल कर लेते हैं। चाहे बंदा डेंजरस है सोसाइटी के लिए, उसका साथ देना, हाथ बढ़ाना। अब भी ऐसे लोग जो कोलैब करके बैठे हैं, उन्होंने अपना वीडियो डिलीट नहीं किया, कोई statement नहीं दी है, डर रहे हैं क्या? किस चीज़ का डर है कि वो बंदा आ जाएगा सपने में, हाँ गब्बर की तरह रोना निकल जाएगा या पीछे से पानी निकल जाएगा? नहीं, पीछे से तो कुछ और निकलेगा, आगे से पानी निकलेगा आपके, इसलिए नहीं बोल रहे ना। आपके लिए एक ट्रीटमेंट है जो मैं अपनी ऑडियंस को करने को ज़रूर प्रोत्साहित करूंगा, पर उससे पहले मैं बता दूं, इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि कौन है वो लड़की जो सामने बैठी हुई थी। इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि वो कौन लड़का है जिसने ये वीडियो शूट किया। वो लड़की रजत की लगती क्या थी, ये आपको पता चलेगा इस वीडियो में। और rajat dalal ने क्यों कर दिया अब surrender, क्या वो रीजन था, ये पता चलेगा। तो देखते रहिए वीडियो। तो हाल ही में एक आर्टिकल सामने आया इंडिया टुडे का, जहां साफ पता चल रहा है कि rajat dalal को फरीदाबाद जाना पड़ा, पुलिस स्टेशन जाना पड़ा और खुद से surrender करना पड़ा। क्यों? क्योंकि social media social media उन क्रिएटर्स की तरह नहीं है जो rajat dalal के प्रेशर में आके उस साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं, या इस प्रेशर में आके कि कभी उनको जरूरत पड़ेगी, कभी उनको नुकसान पहुंच रहा होगा तो ये बंदा उनका साथ दे देगा। उनको ये समझ नहीं आ रहा कि ऐसे लोगों का साथ भी उतना ही डेंजरस है जिसको वो दोस्त मान रहे हैं, वो उन पे भी बहुत भारी पड़ सकता है। बिकॉज शॉर्ट टर्म में ना सही पर लॉन्ग टर्म में कर्मों का भुगतान तो सबको ही करना पड़ता है, तो वो कैसे बच जाएंगे। हुआ कुछ ऐसा कि rajat dalal का जब ये वीडियो वायरल हुआ, हमने ट्वीट किया, कई और लोगों ने ट्वीट किया। social media पे आज लोग जागरूक हैं, आज लोग social media पे आवाज उठाते हैं। हमारे टेलीग्राम कम्युनिटी में करीबन पंद्रह हजार लोग हैं जो आवाज उठाते हैं जब भी ऐसे मुद्दे आते हैं। पंद्रह हजार लोग बहुत कम हैं, पर एक एक इंसान उन पंद्रह हजार लोगों में इतना मादा रखता है कि सच की लड़ाई में हमेशा आगे बढ़ने का जज्बा रखता है अपने दिल में बेखौफ। तो social media पे वायरल होता है, Faridabad police एफआईआर लिखवाती है और rajat dalal को आना पड़ता है, बिकॉज कहां जाएगा, आना तो पड़ेगा। Faridabad police में surrender किया और उसके बाद आई कॉन्ग्रेचुलेट दैट गर्ल जो सामने बैठी हुई थी फ्रंट सीट पे, वो rajat dalal की क्या लगती थी? कुछ नहीं, वो दोस्त नहीं थी, वो एक सेल्स गर्ल थी। आप हैरान रह जाएंगे कि गाड़ी भी रजत की नहीं थी जो वो चला रहा था। This was a Volkswagen showroom car जो वो ट्रायल पे चला रहा था। वो होता ना कि आपको कोई कार खरीदनी होती है तो आप ट्रायल पे चलाते हो, और आप समझिए इस चीज को कि क्यों वो इतनी रेकलेस ड्राइविंग कर रहा था उस लड़की को बिठा के, क्योंकि कार उसके नाम पे नहीं थी। अगर कुछ हो भी जाता, बाइकर को चोट लग जाती, किसी और को चोट लग जाती, तो उसको कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता, बिकॉज कार उसके नाम पे थी नहीं। And I am not sure whether जो लाइसेंस भी दिया होगा, जो एक फॉर्मेलिटी होती है, वो एक्चुअली में उसका लाइसेंस था या नहीं। उसने ये भी नहीं सोचा कि बाइकर की तो नहीं सोची, और किसी का नहीं सोचा, उस लड़की का भी नहीं सोचा जिसकी जॉब जा सकती थी, जिसके माँ बाप ने उसको पढ़ाया होगा, उसकी शादी करवाने का प्लान होगा, और वो शायद उसको भी कुछ हो जाता उस दिन, तो उसका जिम्मेवार कौन होता? क्या हम इसको नजरअंदाज कर देते कि ये तो पुराना वीडियो था, जान चली गई तो क्या हो गया, कोई हैंडीकैप हो गया तो क्या हुआ? आपको ज्ञान गेमिंग की तो याद होगी, ज्ञान गेमिंग भी एक बाइकर था, उसको भी किसी ने मारा था। ऐसी वो बाइकर जो गिरा होगा उसके साथ क्या हुआ होगा, उसके साथ क्या हुआ होगा, हू नोज। जब तक उसके बारे में नहीं पता चलेगा, you can not give a clean chit about this episode. तो जो आज एफआईआर में सेक्शंस हैं वो बहुत नहीं है, लाइसेंस सस्पेंड करना बहुत नहीं है, उस बाइकर के बारे में पता चलना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और आज जब ये पता चल गया है, उस बारे में पता चल गया कि वो लोकेशन क्या थी जो मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया, ये पता चल गया कि वो कौन से शोरूम की कार थी, वो जो लड़की बैठी थी सामने वो सेल्स गर्ल थी, वो जो लड़का जो पीछे बैठा था वो वीडियो बना रहा था, वो कौन था, वो कौन था पता है आपको? वो rajat dalal का ही दोस्त था, कुणाल छावड़ा,
बंद कर दे, मैंने तब भी बंद नहीं करी, गाड़ी ठोकी, सेल्स गर्ल ने भी बोला, रजत ने भी।
ये शायद ये
जिसकी आइडेंटिटी अब पता चल गई है, पुलिस उसको ढूंढ रही है, वो छुपा बैठा है, पता नहीं क्यों छुपा बैठा है। कुणाल, जो आपने काम किया वो बड़ा अच्छा काम किया, आपने जो काम किया वो काबिल तारीफ काम किया, आपको छुपने की जरूरत नहीं है, इस इंसान से डरने की जरूरत नहीं है, ये गारंटी मैं आपको देता हूं। आप आइए, अपना बयान दीजिए, if you want you can contact me, आपको छुपने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट जो सेक्शंस लगे हैं वो सेक्शंस मुझे नहीं लगता बहुत अप्रोप्रिएट है, और इसलिए मैं चाहता हूं कि उस बाइकर का पता चले, वो बाइकर सामने आए और वो पुष्टि हो, और वो पुष्टि वो सेल्स गर्ल कर सकती है।
बट ये इंसिडेंट जो है वो 25 फरवरी का है। तो अगर ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, शायद उस बाइकर तक पहुंच जाए और बाइकर हमें कॉन्टैक्ट करे या पुलिस को कॉन्टैक्ट करे, तो उसी से पता चल सकता है कि उसकी हालत क्या हुई थी उस दिन, उसके साथ क्या हुआ था, क्या वो मामूली चोट थी या कुछ और हुआ। लोकेशन है आपकी स्क्रीन पे, वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, नहीं तो आप देखिए, वैलिडेट करिए क्या उस रोज 25 फरवरी को कुछ ऐसा हादसा हुआ था किसी के साथ उस रोड पर। इस डेट से सब कुछ पता चल सकता है। यही डेट वो कड़ी है जिससे उस बाइकर के बारे में पता चल सकता है। और मैं फिर से बोलूंगा कि ये जो सौदा कर रहे हैं ना क्रिएटर्स आपके भरोसे का, इनको ललकारिए, इनके चैनल पे जाकर इनसे पूछिए कि डिलीट करा वीडियो, डिलीट करा कोलैब वीडियो, statement जारी किया, सॉरी बोला, पूछिए इनसे कि आपके भरोसे का ऐसा सौदा क्यों कर रहे हैं ये क्रिएटर्स जिनको आपने बनाया है, जिनको आप फॉलो करते हैं। तो आप इसलिए फॉलो करते हैं कि आप उनसे एंटरटेनमेंट चाहते हैं, एजुकेशन चाहते हैं, पर उस एंटरटेनमेंट और एजुकेशन देने के बजाय वो एक क्रिमिनल को एंडोर्स कर रहे हैं, उसको अपना दोस्त बता रहे हैं। ये सही है? ये सरासर गलत है। और मैं आपसे ये भी बोलूंगा कि rajat dalal जैसे लोग जो है ना, उनको वहां हिट करिए जहां मैटर्स। उसने एक बाइकर को हिट किया, आप उसको वहां हिट करिए जहां इट मैटर्स। और वो पता क्या है? वो है उसकी फॉलोअर्स इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, वो उससे ले लीजिए। Unfollow him, unfollow Rajat Dalal का हैशटैग चलाएंगे और सबको बोलेंगे ना, सारे क्रिएटर्स को बोलेंगे, हर जगह ये बात चलाएंगे, हर जगह वीडियो शेयर करेंगे, हर जगह मैसेज मेरा शेयर करेंगे कि unfollow rajat dalal। तो उसकी पावर आप उससे छीन लेंगे और उसको तमाचा आप मारेंगे जो उसने कई पता नहीं कितने लोगों को मारा है, कब कब मारा है, उन लोगों को जिनके पास कोई पावर नहीं थी। पर आप, आपको मैं वो पावर आज दे रहा हूं, आपकी पावर का आपको विश्वास दिलवा रहा हूं। पावर आपके पास है, छीन लीजिए उसके फॉलोअर्स उससे। और वो 1 मिलियन फॉलोअर्स से अगर 1 लाख से नीचे आ जाते हैं ना, तो आपकी और मेरी सबकी हमारी जीत होगी, उस बाइकर की जीत होगी, उस लड़के की जीत होगी, उन सारे लोगों की जीत होगी जिनके साथ गलत किया इस इंसान ने। क्योंकि एक बात बोलूं, अगर आज आप ये करोगे ना, तो ऐसा कोई दूसरा rajat dalal पैदा नहीं होगा जो ऐसे काम करके फॉलोअर्स बटोर के कमाना शुरू कर दे और उसके साथ ऐसे कुछ निर्लज क्रिएटर्स को लाभ करना शुरू कर दें। ऐसा कुछ नहीं होगा। और आज आप इसको रोक पाओगे। आज दूसरा rajat dalal नहीं बनेगा, तीसरा rajat dalal नहीं बनेगा, या रजत दलालों की आर्मी नहीं बनेगी अगर आप आज इसको रोक दोगे। और आप रोकोगे by spreading this hashtag unfollow Rajat Dalal. मैं यहां आपको उत्साहित कर सकता हूं, पर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा अगर आप मेरा साथ नहीं देंगे। तो अगर आप मेरा साथ देना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट्स में जरूर बोलना, we are with you peepoye, we are with you बेखौफ। या आप ये भी बोल सकते हैं, मैं बेखौफ बंदा हूं, मैं आपका साथ जरूर दूंगा, मैं बेखौफ बंदी हूं, कॉल मी भाई, कॉल मी peepoye, call me Akash, whatever you want, but please join this campaign. और ये टेलीग्राम कम्युनिटी का लिंक है जहां इस कैंपेन को हम रन करेंगे और ट्रैक करेंगे।
मेरे दोस्तों, आपको अगर एक सही तरीका अपनाना ना जिससे आप भी पैसे कमा सकें, ऐसे नहीं गलत काम करके टेंशन पाके नहीं, अच्छे काम करके, तो आप भी कर सकते हैं। अपने एक्सपर्टीज से, अपने पैशन से आप मेरा एक्सपीरियंस यूज कर सकते हैं। कॉर्पोरेट एक्सपीरियंस 18 साल का, यूट्यूब एक्सपीरियंस 6 साल का। उसके बाद मैंने एक न्यूज़ लेटर पे काम किया है जिससे आपको एक अमेजिंग मजबूत मेथड मिलेगा जिससे आप अपनी डिजिटल अथॉरिटी बना पाए सही तरीके से, वैल्यू प्रोवाइड करके, अपने पैशन के बेसिस पे, अपने एक्सपर्टीज के बेसिस पे, जिससे आपको खुशी मिले, किसी की सहायता करके, किसी की हेल्प करके, वैल्यू प्रोवाइड करके। और वही तरीका सही तरीका लॉन्ग टर्म पे। शॉर्ट टर्म शॉर्टकट्स बहुत लोग मार लेते हैं, शॉर्टकट्स में बहुत लोग अमीर बन जाते हैं, बहुत कुछ बन जाते हैं, पर लॉन्ग टर्म में वो फेल हो जाते हैं। खजूर पे जितने ऊपर पहुंचे हैं उस खजूर के पेड़ से फ्लैट गिरते हैं धरती पे। ऐसा आपके साथ ना हो तो ये वीकली न्यूज़ लेटर ज्वाइन कर सकते हैं। मैं ऐसी वीडियोस लाता रहूंगा। अगर आपको कुछ और वीडियोस चाहिए तो कमेंट्स में जरूर बताना, किसी और की पोल खोलनी हो तो जरूर बताना, किसी और कैंपेन या किसी और स्टोरी को मैं कवर करूंगा अगर आप चाहते हैं तो जरूर कमेंट्स में बताना। और आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं, डीएम भी कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, ट्विटर, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं। मैं फिर से मिलूंगा ऐसे ही बेखौफ वीडियो में, तब तक के लिए शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम। आप देख रहे थे peepoye, मैं हूं आकाश। अब कुछ नहीं छुपेगा।